हेलो एवरीबॉडी, आज का रिव्यू है Khufiya. भारद्वाज जी फिल्म बनाएं और उस पर चर्चा ना हो, ऐसा तो हो नहीं सकता। What a stellar star cast. Tabu का रोल इतना खूबसूरत है कि मैं क्या बताऊं। अच्छा, ये एक सस्पेंस ड्रामा है, इसीलिए मैं ट्राई करूंगा कि इस रिव्यू में कोई भी सस्पेंस ना खोलूं, जिससे कि आप जब ये मूवी देखें आप फुल्ली एंजॉय करें। Netflix ने एक बहुत खूबसूरत स्टोरी को हमारे सामने लेके आए हैं और स्पेशली इस मूवी की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है इसकी कास्टिंग। Tabu आउटस्टैंडिंग है अपने रोल में, अली फजल बहुत अच्छे लगते हैं, आशीष विद्यार्थी का छोटा सा रोल है, वमिका काबी एक बहुत इंटरेस्टिंग कैरेक्टर प्ले करती हैं और काफ़ी डेप्थ लाती हैं अपने रोल में। इसके जो ट्विस्ट्स हैं ना, बहुत क्लीन हैं। अजमेरी एक ऐसा रोल प्ले करती हैं जिससे आपको एक इंटरेस्टिंग पहलू नज़र आएगा, एक बैक स्टोरी नज़र आएगी कि कहानी चल क्या रही है। जैसे कि होता है आजकल के Netflix शो में सोसाइटी के हर पहलू को दिखाया जाता है, तो इसमें भी एक बहुत सटल LGBTQ angle है, लेकिन एक मेजर कॉन्फ्लिक्ट स्टोरी है, तो उसको ओवरपावर नहीं किया गया है लव स्टोरी से। दो गाने हैं, लेकिन अगेन आप इतनी ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाएंगे स्टोरी में कि आपको बाकी कुछ नहीं डिस्ट्रैक्ट कर सकता। 2004 की कहानी है, तो ट्राई किया गया है कि वही लुक दिया जाए, वही फील हो, वही डिवाइसेस दिखें आपको, वही माहौल दिखे। आ, इसमें हम हैं, हमारे आसपास के मुल्क हैं और अमेरिका है, तो कहानी में काफ़ी इंटरेस्टिंग पहलू समझ में आएंगे। अगर आप अपने लाइफ में जियोपॉलिटिकल हिस्ट्री के बारे में कुछ जानते हैं, अगर आप समझते हैं कि हिंदुस्तान में दूसरे देशों के Khufiya जासूस कैसे काम करते हैं और वो हम पे कितना इम्पैक्ट कर सकते हैं, तो आपको ये स्टोरी और अच्छी लगेगी। इस कहानी में सरप्राइज पैकेज हैं जो अली फजल की मदर बनती हैं। आउटस्टैंडिंग पोर्ट्रेयल है आर्टिस्ट का। आपको लगेगा कि कुछ मिनटों में भी कैसे आप इम्पैक्ट छोड़ सकते हो। ये स्टोरी में ह्यूमन एलिमेंट्स हैं, फैमिली है, लेकिन जैसे मैं कहूँगा, जब आप एक कॉम्पैक्ट क्रिस्प स्टोरी बनाते हैं तो आप ट्राई करते हैं कि ऑडियंस उस ट्रैक से कभी ना हिले। बाकी पहलू आएंगे और जाएंगे, पर आपके दिमाग में मेन कैरेक्टर्स और उन्हीं की स्टोरी चलती रहेगी।
मुझे इस स्टोरी की सबसे खूबसूरत बात ये लगी कि there were times where you could see फट से चेंज हुआ और वो जो चेंज था वो बहुत क्लीन था। वो क्लीन ट्रांजिशंस, वो क्लीन कट मूवमेंट्स विशाल जी की स्ट्रेंथ हैं। वो मेरे one of the most favourite directors हैं। म्यूज़िक उनका हमेशा से आउटस्टैंडिंग रहा है, तो वो कुछ बनाएं और उस चीज़ में मज़ा ना आए ऐसा मैंने सोचा नहीं है। Tabu के कैरेक्टर को जितना Tabu ओन करती हैं उतना विशाल जी ओन करते हैं। Tabu one of my favourite actresses हैं। उनकी सबसे अच्छी बात है, मैंने उनको रियल लाइफ में भी जब देखा है, मूवीज़ में भी वो वैसी ही बन के आती हैं। वो अपने आप को बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करती हैं। उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनकी डिमीनर, वो एक ग्रेविटास के साथ आती हैं। आपको उनसे देख के उनकी रिस्पेक्ट करने का मन करेगा। वो वैसी पर्सनालिटी रखती हैं और इस सीरीज़ में भी जगह-जगह वो वो पंच देती हैं, ज़्यादा बिना बोले। उनके फेशियल एक्सप्रेशंस, उनकी आंखें इस शो में बहुत रोल प्ले करती हैं। ये मूवी बहुत खूबसूरती से बनी है, बहुत टाइट है। आपको 10 मिनट के लिए भी नहीं लगेगा कि यार ये खींच क्यों दिया, ये सीन इतना लंबा क्यों कर दिया। एक्शन पैक चलता रहेगा scene after scene. Ali Fazal अब एक मंझे हुए कलाकार बनते जा रहे हैं और इंटरेस्टिंग काम किए जा रहे हैं। ये उनकी टिपिकल फिल्मों और टीवी सीरीज से बहुत दूर है। इस पूरी सीरीज़ में कोई माँ बहन की गालियाँ नहीं हैं, कोई फालतू की हाथापाई नहीं है। एक्चुअल में एक spy thriller जैसा होता है, understated mental show and mental twists वही, वही इस मूवी में आपको दिखेंगे। मेरी एडवाइस ये रहेगी, या तो मूवी देखने के बाद या मूवी देखने से पहले थोड़ा बहुत spy universe, world history के बारे में जानकारी ले लें तो कनेक्ट करने में मज़ा आएगा। वरना आपको ये लगेगा कि ये टिपिकल बॉलीवुड मसाला तो नहीं है, क्या ज़िंदगी में ऐसा होता है। ये काफ़ी हद तक रियल किस्सों पे आधारित है, इसीलिए ऐसे किस्से हमारी ज़िंदगियों में, हमारे देश की ज़िंदगी में होते हैं। हम आम आदमी इनके बारे में नहीं जानते क्योंकि ये हमारे देश के कुछ रहस्य राज हैं जो हमारी सेफ्टी और सिक्योरिटी के लिए दबे रहने चाहिए और सबको जानने की ज़रूरत नहीं। इस शो में जो साइड आर्टिस्ट हैं, जो थोड़े समय के लिए भी आते हैं, वो एक बहुत क्लीन अच्छा पोर्ट्रेयल करते हैं, बहुत क्रिस्प। जो इंटरनेशनल आर्टिस्ट लिए हैं वो भी अपना रोल अच्छा प्ले करते हैं। ज़्यादा कैरेक्टर्स नहीं हैं, एक लिमिटेड सेट ऑफ कैरेक्टर्स के साथ स्टोरी चलती है और जैसे जैसे स्टोरी चलेगी आपको एक के बाद एक पता चलेगा कि इनमें जो लोग इन्वॉल्व हैं वो क्यों इन्वॉल्व हैं।
मैं यही बोलूँगा, ज़रूर जाके देखें, देखने लायक शो है, Netflix पे है, अभी one of the most trending films है, तो ज़रूर इस फिल्म को देखिएगा और मुझे बताइएगा आपको कैसी लगी। अगर आप Vishal Bhardwaj फ़ैन हैं, Tabu फ़ैन हैं, तो ये आपके लिए ट्रीट है। Four out of five any day. और अगर आपको इस मूवी में कुछ इंटरेस्टिंग लगा तो ज़रूर मेरे कमेंट्स में लिख के बताइएगा। ये रिव्यू अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा। अगर मेरे रिव्यूज़ पसंद हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आशा करता हूँ आगे भी मैं आपके लिए इंटरेस्टिंग रिव्यूज़ ला सकूँ। मेरे ये मेरा पहलू है, अगर आप कुछ और सोचते हैं तो मुझे ज़रूर बताइएगा, और अगर मैंने कुछ मिस कर दिया हो तो वो भी बताइएगा, जिससे कि मैं अगली बार उन और अच्छे से कवर कर सकूं। मेरा भी चैनल नया है, मैं सीख रहा हूं एंड होपफुली आप मेरा साथ देंगे। Thank you so much, see you soon.